कंपाइलर में हमने लेक्सिकल एनालाइजर देख लिया, हमने सिंटैक्स एनालाइजर भी देख लिया और हमने सेमेंटिक एनालाइजर भी देख लिया। आज जो हमारा टॉपिक है वो है INTERMEDIATE CODE GENERATOR और ये होता क्या है। सो लेक्सिकल जो है एनालाइजर ने टोकन्स बनाए, सिंटैक्स एनालाइजर में उसका ट्री बना, सिमेंटिक एनालाइजर ने सेमेंटिकली उसको चेक किया कि टाइप मिसमैच तो नहीं है, वेरिएबल आउट ऑफ स्कोप तो नहीं है, डाटा टाइप सही तरह डिक्लेयर हुआ है या नहीं हुआ, फंक्शन सही तरह कॉल किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है। अब जो चीज़ हमारे पास आती है वो होती है INTERMEDIATE CODE GENERATOR। INTERMEDIATE CODE GENERATOR या I R, I R का मतलब INTERMEDIATE रिप्रेजेंटेशन असल में होता है। तो INTERMEDIATE रिप्रेजेंटेशन को ही हम लोग समटाइम्स INTERMEDIATE CODE GENERATOR भी कह देते हैं। INTERMEDIATE CODE GENERATION असल में है क्या? एक तो I R वो है जो मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि जी फ्रंट एंड से बैक एंड में जो हमारे पास चीज़ जा रही होती है वो कहलाती है I R, that is totally fine. लेकिन एक स्पेशल इसकी एक फॉर्म होती है, उसको हम लोग INTERMEDIATE कोड बोलते हैं और ये एक फिजिकली एक कोड होता है जो हम लिखते हैं। ये मैं आपको अभी आज समझाऊंगा। अब एक कॉन्सेप्ट मैं चाहूँगा कि आप ज़रा इसको क्लियरली समझें। ये बातें जो यहाँ लिखी हुई हैं ये मैं आपको पहले एग्जाम्पल से समझाऊंगा, फिर मैं आपको बाद में बताऊंगा कि जो है INTERMEDIATE CODE GENERATOR क्या चीज़ होती है। बल्कि इनफैक्ट मैं चाहूँगा कि आप यहाँ पे वीडियो को थोड़ा सा पॉज दें और ज़रा आप इन स्लाइड्स को, ये जो मैंने स्किप की हैं खुद से, ये वाली स्लाइड आप पढ़ें, एक दफ़ा ये वाले भी दो पॉइंट्स पढ़ें, ये नेक्स्ट टू पॉइंट्स भी पढ़ें, और फिर इस इस वाली डायग्राम की तरफ हम आएंगे और फिर इस डायग्राम के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि असल में INTERMEDIATE CODE GENERATOR होता क्या और हमें इसकी ज़रूरत क्यों होती है। तो ज़रा आप ये डायग्राम देखें और पिछली वाली स्लाइड्स देखें, फिर मैं आपको इससे डिस्कस करता हूँ कि INTERMEDIATE CODE GENERATOR की हमें ज़रूरत क्यों पड़ती है। अगर आपको ये चीज़ समझ आई है तो मैं अब आपके लिए इस चीज़ को क्लियर करता हूँ। आपने इस कॉन्सेप्ट को बड़ा ध्यान से समझना है, जिससे आपको ये पता चलेगा कि INTERMEDIATE CODE GENERATOR की हमें ज़रूरत क्यों पड़ती है। सपोज करें कि आपने, आपके पास अपना एक कंप्यूटर था और इस कंप्यूटर के ऊपर जो है, इस कंप्यूटर के ऊपर आपने सी प्लस प्लस लैंग्वेज के अंदर काम किया, C P P, C plus plus, आपने एक कैलकुलेटर बनाया फॉर एग्जांपल। अब आपने इस कंप्यूटर के अंदर एक फ़ाइल सेव की हुई है जो डॉट सी पी पी है। आपको पता होना चाहिए कि सी प्लस प्लस की जो एक्सटेंशन है वो सी पी पी होती है, पाइथन की डॉट पी वाई होती है, जॉन सी भी आपको आती है। तो हम सी प्लस प्लस की बात करते हैं क्योंकि आप में से ज़्यादातर लोगों ने सी प्लस प्लस लोअर अपने जो है सेमेस्टर्स में इस चीज़ को ज़रूर पढ़ा होगा। So let's talk about C plus plus only. Okay, यहाँ पे आपने सी प्लस प्लस की फ़ाइल सेव की हुई है। अब आप क्या एक आपके पास एक और कंप्यूटर है और आप अब चाहते हैं कि यही वाली फ़ाइल जो आपने यहाँ पे सेव की थी वो यहाँ पे रन हो जाए। अच्छा, मैं आपको तीन चार चीज़ें बता दूँ। सपोज करें ये जो कंप्यूटर आप यूज़ कर रहे हैं इसके अंदर जो ऑपरेटिंग सिस्टम था वो था विंडोज़ सेवन और ये हमारे पास था कोर आई थ्री, मैं माइक्रो प्रोसेसर बता रहा हूँ। इसकी रैम जो थी for example that was two G B और एंड that's it हमें कोई हार्ड वगैरह की यहाँ पे ये इस कंप्यूटर की स्पेसिफिकेशंस थी, ठीक है? और let us suppose के जिस जिस सिस्टम पे आप काम कर रहे थे, वो 32 बिट आर्किटेक्चर पे था क्रॉस 86 जिसको बोलते हैं। 32 बिट विंडोज़ थी, ठीक है? अच्छा जी, आपने Windows 7 32 bit core i three two G B RAM के कंप्यूटर के ऊपर कंपाइलर आपने यूज़ किया let us suppose जो है आप सपोज़ करें कि let us suppose कि आपने कोड ब्लॉक्स पे चले हम कर लेते हैं। क्या आपने कोड ब्लॉक्स के ऊपर आपने जो है वो अपना कोड लिखा, ठीक है जी, ये आपने कंपाइलर इस्तेमाल किया। सो कोड ब्लॉक्स कंपाइलर था विंडोज़ सेवन आपका ऑपरेटिंग सिस्टम था थर्टी टू बिट उसकी रेजोल्यूशन थी कोर I three आपका सिस्टम था और टू जी बी रैम के साथ वो काम कर रहा था। इसमें आपने फ़ाइल बनाई डॉट सी पी पी ठीक है जी, आपका कोड की फ़ाइल है। अब आपने इस फ़ाइल को कॉपी किया और एक और सिस्टम में इसको आपने रख दिया। इस सिस्टम की स्पेसिफिकेशंस क्या हैं? ये मेरे पास 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है। विंडोज़ इसके अंदर मेरे पास 10 है। I am sorry Windows इसके अंदर 10 है। विंडोज़ 10 जो रन करता है। ये मेरे पास ज़रा लेटेस्ट कोर आई सेवन है। इसकी रैम जो है वो एट जी बी है। और कंपाइलर आप सपोज़ करें कि आपने फॉर एग्जांपल विजुअल स्टूडियो के ऊपर आपने इसको रन किया। ये मैं एक एग्जांपल है कि आपने इसको विजुअल स्टूडियो के ऊपर रन किया। कंपेटेबिलिटी विजुअल स्टूडियो आपको देता है। ठीक है जी। I am sorry कि मेरी स्पेलिंग मिस्टेक बहुत ज़्यादा और ये विजुअल स्टूडियो के ऊपर आपने इसको रन किया। अब जो चीज़ यहाँ समझने की है, इस आर्किटेक्चर में और इस आर्किटेक्चर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। ऑपरेटिंग सिस्टम मुख्तलिफ, रेजोल्यूशन मुख्तलिफ, स्पेसिफिकेशन मुख्तलिफ, मतलब आर्किटेक्चर मुख्तलिफ, रैम मुख्तलिफ, जिस कंपाइलर में बनाया गया वो भी मुख्तलिफ। जो सीपीपी फाइल आपने बनाई इस सिस्टम से, वो अब आपने कॉपी करके इस सिस्टम में रखी और इस सिस्टम में जब आप उसको चलाएंगे तो विंडोज़ 64 बिट है, विंडोज़ 10 है, कोर आई सेवन है, एट जी बी है, कंपाइलर विजुअल स्टूडियो है। इन अदर वर्ड्स ये दोनों किसी तरीके से भी कंपेयर नहीं किए जा सकते। तो अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, क्या जो सीपीपी फाइल आपने इस एनवायरनमेंट में बनाई थी, जो सीपीपी फाइल आपने इस एनवायरनमेंट में बनाई थी एनवायरनमेंट वन में, क्या ये सीपीपी फाइल एनवायरनमेंट टू में रन हो सकती है? तो मैं यहाँ पे दो सेकंड का पॉज देता हूँ, ज़रा मुझे आप सोच के जवाब दें कि क्या जो फाइल आपने एनवायरनमेंट वन में बनाई है, is it possible कि वो फाइल आप एनवायरनमेंट टू में रन कर सकें? So the answer is yes, definitely. अगर आप लोग कभी नेट से कोई सीपीपी फाइल को डाउनलोड करें तो 90% चांस है, 90% चांस है कि आप इस सीपीपी फाइल को अपने किसी भी अपने फ्लेवर के कंपाइलर में, किसी भी आ, आ, जो है कंप्यूटर के ऊपर विद मिनिमम रिक्वायरमेंट्स जो कंपाइलर को चलाने के लिए होती है, अपने मर्जी के कंपाइलर पे आप इस सीपीपी फाइल को रन कर सकते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये हुआ कैसे कि जो सीपीपी फाइल आपने एक एंटायरली डिफरेंट एनवायरनमेंट में बनाई, वो सीपीपी फाइल एक दूसरे डिफरेंट एनवायरनमेंट में कैसे चल गई?
ये भी कंपाइलर का ही की ही इंटेलिजेंस है। तो अब हम ये कर रहे हैं जो मैं आपको डायग्राम में बताता हूँ कि आपने सोर्स कोड लिखा मशीन वन पे और आपने उसको पहले टारगेट कोड में कन्वर्ट करने से पहले, मतलब आपने जो फाइल बनाई है सीपीपी फाइल, उसको मशीन कोड में रन करने से पहले आप उसको एक और फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, उसको बोलते हैं INTERMEDIATE CODE। तो अब असल में होता क्या है कि जो जो सीपीपी फाइल आप अपने कंप्यूटर में सेव करते हैं वो उस सीपीपी फाइल को सिर्फ एक स्पेसिफिक मशीन के लिए सेव नहीं करता कि वो सिर्फ उसी कंप्यूटर पे चलेगी, वो उसको ऐसी हालत में सेव करता है कि वो किसी भी कंप्यूटर पे रन हो जाए, और जिस हालत में वो उसको सेव करता है उसी को बेटा हम लोग बोलते हैं INTERMEDIATE CODE। होपफुली आपको मेरी बात समझ आई होगी कि हम अपनी फ़ाइल को पी वाई हो, पाइथन की फ़ाइल हो, कंपाइलर या सी पी पी फाइल हो, सी प्लस प्लस हो या सी की हो, जब आप उसको अपने कंप्यूटर में सेव करते हैं तो वो उसको ऐसी फॉर्म में सेव करके रखता है कि वो मशीन इंडिपेंडेंट हो जाए। वो जिस मशीन पे आपने उसको चलाना है आप उसको ऐसी फॉर्म में सेव करके रखें कि वो आइडियली हर कंप्यूटर पे रन हो जाए। तो हम असल में कहते हैं कि हम अपने कोड को क्या बनाते हैं, हम अपने कोड को बनाते हैं, एम का मतलब एम एस सी का मतलब है मैक या मशीन, मशीन इंडिपेंडेंट बनाते हैं। ये फ़ायदा होता है INTERMEDIATE CODE का। तो आप अपने सोर्स कोड को पहले किसमें कन्वर्ट करें, INTERMEDIATE CODE में। यही आपकी सीपीपी फाइल है, और ये एग्जैक्टली ये नहीं होती लेकिन मोर और लेस यही हो रहा होता है। और फिर आप इसको अपनी मर्जी की मशीन के ऊपर रन करें, ठीक है जी। हर कंप्यूटर अपने लिहाज से, क्योंकि देखें जिस कंप्यूटर का आर्किटेक्चर मुख्तलिफ है उसके अंदर मशीन लैंग्वेज के अंदर जो कन्वर्जन हो रही होगी वो भी मुख्तलिफ होगी, ठीक है जी। तो ये बात मैंने यहाँ पे इन स्लाइड्स में बताई थी, जो कि मैं आपको यहाँ दोबारा बता देता हूँ कि हम लोग क्यों आईआर कोड की या INTERMEDIATE CODE की हमें ज़रूरत क्यों पड़ती है। उसकी रीज़न ये होती है कि हम लोग कोड को क्या बनाना चाहते हैं, हम लोग INTERMEDIATE CODE जनरेट कर रहे होते हैं। हम लोग जो हैं जब इसको नई मशीन के ऊपर रन करेंगे तो नई मशीन के ऊपर जब हम रन करेंगे उसके ऊपर कोई नया कंपाइलर चल रहा होगा, तो ये ना हो कि जो हमने कोड पुरानी मशीन पे अपने कंपाइलर में लिखा था वो नई मशीन पे ना चले। इस तकलीफ से बचने के लिए हम लोग INTERMEDIATE CODE GENERATOR का इस्तेमाल करते हैं और हर कंपाइलर यही करता है। INTERMEDIATE CODE GENERATOR का फ़ायदा क्या होता है कि ये नहीं होगा कि जी आपने सी प्लस प्लस फाइल एक कंप्यूटर में रखी थी तो अब वो किसी दूसरे नए कंपाइलर पे नहीं चलेगी। आपने कोबोल जो है, आई एम सॉरी कोबोल जो है, जो है मैंने गलती से कह दिया, टर्बो सी प्लस प्लस के ऊपर आपने जो है वो फाइल लिखी और अब आप उसको कोड ब्लॉक्स के ऊपर चला रहे हैं, तो जी हम कहेंगे कि टर्बो पे लिखी हुई फाइल कोड ब्लॉक्स पे नहीं चलेगी, ऐसा नहीं है, ठीक है। और ऐसा क्यों नहीं है? क्योंकि टर्बो ने फॉर एग्जांपल आपने जो हमारे पास टर्बो है वो कोड ब्लॉक्स के मुकाबले में ज़रा उसका इंटरफेस अच्छा नहीं है, लेकिन ये भी सीपीपी फाइल बनाएगा और यही सीपीपी फाइल जो हमने टर्बो में लिखी है ये कोड ब्लॉक्स में चलेगी। क्यों? क्योंकि टर्बो ने उसको ऐसी हालत में सेव करके रखा है कि वो कोड ब्लॉक्स पे चल जाए। और वो वाली कंडीशन क्या होती है, वो वाले कोड की फॉर्म क्या होती है, उसी को हम लोग बोलते हैं आ, क्या हम लोग बोलते हैं INTERMEDIATE CODE GENERATOR। और इसका फ़ायदा क्या होता है, देखें अच्छा कंपाइलर होगा, अच्छा कंपाइलर के अंदर बहुत सारे हमारे पास फ़र्क होंगे, उसमें कोड ऑप्टिमाइजेशन की टेक्निक्स अच्छी होंगी, उसका इंटरफेस अच्छा होगा। तो होता ये है कि हम कोड को इंटरमीडिएट जनरेटर्स के को इस्तेमाल करते हुए उसको एक, और वो हालत होती कैसी है, वो कोड किस तरह का दिखता है, वो भी हम थोड़ी देर में देखेंगे। तो वो उसको एक स्पेशल फॉर्म में सेव करके रख देता है, और उस स्पेशल फॉर्म में सेव रखने का फ़ायदा क्या होता है कि वो आगे किसी भी और कंपाइलर पे, किसी भी और मशीन पर रन हो जाती है। सपोज करें कि आपने टर्बो सी प्लस प्लस में कोड लिखा, आप कहते हैं टर्बो सी प्लस प्लस मुझे पसंद नहीं आ रहा, मैं तो कोड ब्लॉक्स पे काम करूँगा। तो अगर आपने कोड ब्लॉक्स इंस्टॉल किया तो इसका मतलब है कि जो आपने टर्बो सी प्लस प्लस में फाइल्स लिखी थी वो ज़ाया हो गई? नो, आप उन्हीं सी प्लस प्लस फाइल्स को रन कर सकते हैं कोड ब्लॉक्स में। कोड ब्लॉक्स, ये बेसिकली कोड ब्लॉक्स एक कंपाइलर का मैं नाम ले रहा हूँ, जैसे टर्बो एक कंपाइलर होता है। कोड ब्लॉक्स का फ़ायदा क्या है, उसका ज़रा थोड़ा सा स्ट्रक्चर अच्छा है, उसमें एरर को ढूंढना ज़रा सा आसान है, उसका इंटरफेस थोड़ा सा अच्छा है। पाइथन में भी यही होता है कि आपके पास मुख्तलिफ फ्लेवर्स मौजूद हैं। तो होगा क्या कि वो जो INTERMEDIATE CODE आपने रखा हुआ होगा वो अब जब नए कंपाइलर में चलेगा तो नए कंपाइलर में वो नए फीचर्स को अडॉप्ट कर लेगा। ठीक है जी, ये फ़ायदा होता है INTERMEDIATE CODE GENERATOR का। होपफुली आपको मेरी बात समझ आ गई होगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि INTERMEDIATE CODE दिखता कैसा है, INTERMEDIATE CODE असल में होता कैसा है, किस तरह का होता है, हम INTERMEDIATE CODE बनाते कैसे हैं। इस सवाल का जवाब मैं आपको अगले स्लाइड्स में दूंगा। तो मैं चाहूँगा कि आप दोबारा यहाँ पे थोड़ा सा पॉज दें और आप जल्दी से पीछे रिवाइज करें कि INTERMEDIATE CODE GENERATOR की ज़रूरत क्यों हमें पड़ती है। फिर मैं आपको बताऊंगा कि INTERMEDIATE CODE जनरेट किया कैसे जाता है। अगर आपने समझ लिया कि INTERMEDIATE CODE GENERATOR की हमें ज़रूरत क्यों पड़ती है, तो सबसे पहले मैं आपको इसकी टाइप्स बता देता हूँ। हमारे पास दो टाइप्स के INTERMEDIATE CODE जनरेट होते हैं, एक हाई लेवल आईआर या हाई लेवल INTERMEDIATE रिप्रेजेंट। देखिए INTERMEDIATE रिप्रेजेंटेशन और INTERMEDIATE CODE जनरेशन का मतलब मैं यहाँ पे एक ही ले रहा हूँ। आईआर का मतलब intermediate representation, I for intermediate, R for representation, और INTERMEDIATE CODE जनरेशन मैं दोनों का मतलब यहाँ पे एक ही ले रहा हूँ। High level INTERMEDIATE CODE representation होती है और low level INTERMEDIATE CODE representation होती है। हाई लेवल INTERMEDIATE रिप्रेजेंटेशन वो होती है, सपोज करें कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ कंप, या चले मैं यहाँ पे लिखता हूँ लैंग्वेज, जिसमें भी आप काम कर रहे हैं लैंग्वेज, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ सी प्लस प्लस, और बीच में हमारे पास क्या है, कंपाइलर है, और ये कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज को कन्वर्ट करेगा लो लेवल लैंग्वेज में, जिसको मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ M A C H machine language में। ठीक है जी, मशीन लैंग्वेज में इसको कन्वर्ट करेगा क्योंकि कंपाइलर का काम भी यही होता है। अच्छा, in high level INTERMEDIATE representation या हाई लेवल, अ, जो है, अ, कोड जनरेशन वो होती है जिसमें जो कोड जनरेट किया जा रहा होता है वो सोर्स कोड के ज़्यादा करीब होता है और मशीन कोड से थोड़ा सा दूर होता है, एंड that's it. ठीक है, लेकिन ये चीज़ रिकमेंडेड नहीं होती, ना ही हम इसको परफॉर्म करते हैं। हम लोग लेते हैं low level I R. Low level I R क्या होता है? लो लेवल आईआर जो होता है ये सोर्स लैंग्वेज से दूर होता है, ये ऐसी फॉर्म होती है। असल में ये जो टाइप्स ऑफ INTERMEDIATE रिप्रेजेंटेशन है, जो, जो types of INTERMEDIATE CODE generation है, ये टाइप्स हैं, थोड़ी देर में आपको भी नजर भी आएगी।
जो लो लेवल आईआर होता है ये सोर्स लैंग्वेज से दूर होता है और मशीन लैंग्वेज के ज़्यादा करीब होता है, मतलब ये मशीन ओरिएंटेड ज़्यादा होता है और लैंग्वेज ओरिएंटेड या source language oriented, source language से मुराद जिस पे आप काम कर रहे हैं वो काम होता है। इसको हम हाई लेवल और लो लेवल आईआर बोलते हैं। लो लेवल आईआर असल में जो है ये आपको मशीन, अ, जो है डिपेंडेंट ऑप्टिमाइजेशन प्रोवाइड करता है, ये हम आगे फ्यूचर में देखेंगे। लेकिन असल में जो हमारे पास जो चीज़ हो रही होती है वो हमारे पास लो लेवल आईआर हो, दोनों होती हैं, हाई लेवल आईआर भी होती हैं, लो लेवल आईआर भी होती हैं, ठीक है। तो ये अभी हम थोड़ी देर में या नेक्स्ट LECTURES में इसको देखेंगे। वैसे इनफैक्ट इसका हमने यूज़ आगे जाके करना तो नहीं, तो सिर्फ टाइप्स हैं। हमने सिर्फ जो चीज़ आज के लेक्चर में देखनी है कि ये INTERMEDIATE CODE होता कैसे है। इनफैक्ट सर ये दो बातें आपको, वो जो मैं आपको टेक्निक बताऊंगा उससे आपको समझ भी आएगी। अब हम लोग आते हैं कि INTERMEDIATE CODE बनता कैसे है, ठीक है। जो हम मैंने आपको क्लेम किया था कि जी INTERMEDIATE CODE GENERATOR एक ऐसा कोड होता है जिसको आप मशीन इंडिपेंडेंट बना लेते हैं, मतलब वो आइडियली किसी भी मशीन पर रन हो जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो जो कोड जो किसी भी मशीन पे, वो कोड जो किसी भी मशीन पे रन हो जाता है वो देखने में होता कैसा है। तो ये एक मेथड है थ्री एड्रेस कोड, जिसको हम लोग टैक बोलते हैं, थ्री एड्रेस कोड, और ये एक मेथड है INTERMEDIATE CODE को जनरेट करने का। अच्छा, थ्री एड्रेस कोड क्या चीज़ होती है, ये जो डेफिनेशन लिखी हुई है इससे ज़्यादा बेहतर है कि मैं आपको इसकी शक्ल दिखा दूँ। थ्री एड्रेस कोड बड़ी सिंपल सी चीज़ होती है। थ्री एड्रेस कोड में पहली बात तो आप गौर करें चीज़ थ्री के ऊपर। सपोज करें मैं यहाँ पर लिखता हूँ z is equal to a plus three। पहली चीज़ है कि हमेशा थ्री एड्रेस कोड में सिर्फ और सिर्फ तीन एंटिटीज़ होंगी। वेरिएबल भी हो सकते हैं, नंबर भी हो सकते हैं, फंक्शन भी हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक वेरिएबल है z, ये पहला हो गया, दूसरा वेरिएबल है a, ये दूसरा हो गया, तीसरा नंबर है, बस, ठीक है। ये थ्री एड्रेस कोड की पहली शर्त है। एक और एग्जांपल देता हूँ, z is equal to for, uh, जो फॉर एग्जांपल टेंजेंट, जो भी है टेंजेंट में टेंजेंट प्लस फोर, अभी भी इसमें सिर्फ तीन चीज़ें हैं, वेरिएबल z पहली, फंक्शन टेंजेंट दूसरा और नंबर फोर तीसरा। एक और एग्जांपल ले लें, z is equal to two plus y, ठीक है। टू मैं नंबर इसलिए नहीं लिख रहा कि टू प्लस थ्री तो फिर अपनी फाइव ना समझ बैठे, बहरहाल वो भी लिखा जा सकता है। पहला वे-, पहला वेरिएबल है z, दूसरा नंबर है और तीसरा आपके पास फिर वेरिएबल है। ये तो थ्री एड्रेस कोड की पहली शर्त है, इसलिए इसको थ्री बोलते हैं कि इसमें तीन एंटिटीज होंगी टोटल, ठीक है जी। इक्वल की राइट हैंड साइड के ऊपर सिर्फ दो ही चीज़ें हो सकती हैं, नंबर या वेरिएबल या दो वेरिएबल या फंक्शन, जो भी आप पॉसिबिलिटीज ले लें। दूसरी शर्त ये है कि हमेशा थ्री एड्रेस कोड में ऑपरेटर एक ही होगा।
आप देख रहे हैं कि ऑपरेटर एक ही है, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। अच्छा, ये एग्जांपल्स मैंने इनफैक्ट जहां लिखी हुई है। फॉर एग्जांपल लिखा हुआ है T one is equal to B minus C, ये सिर्फ एग्जांपल है। तो लेफ्ट साइड पे क्या है, एक वेरिएबल टी वन है, राइट हैंड साइड के ऊपर एक वेरिएबल बी है, तीसरा वेरिएबल सी है, ये तो तीन हो गए। ऑपरेटर कितने, सिर्फ एक ऑपरेटर है माइनस का, बस। इसको बोलते हैं थ्री एड्रेस कोड। फ़ायदा क्या है कि ये बहुत सिंप्लीफाइड फॉर्म होती है जिसमें सिर्फ लेफ्ट हैंड साइड पे एक वेरिएबल, लेफ्ट हैंड साइड पे एक वेरिएबल, राइट हैंड साइड पे सिर्फ दो एंटिटीज, दो वेरिएबल भी हो सकते हैं, दो नंबर भी हो सकते हैं, एक फंक्शन और एक नंबर भी हो सकता है, एक फंक्शन और वेरिएबल भी हो सकता है, व्हाटसोएवर। और एग्जांपल देख लेते हैं, लिखा हुआ है T two is equal to A multiply by T one. तो अभी इसका इससे कोई ताल्लुक नहीं है, सिर्फ समझाने के लिए लिखा गया है। तो आप देखें कि हमारे पास वेरिएबल लेफ्ट हैंड साइड पे एक वेरिएबल है T two, right hand side पे एक वेरिएबल है ए और एक वेरिएबल है टी वन, तो ये तीन चीज़ें हो गई और सिर्फ एक ऑपरेटर है मल्टीप्लाई, बस ये इसको थ्री एड्रेस कोड बोलते हैं। और भी एग्जांपल्स मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, आप जौन से मर्जी एग्जांपल अपनी मर्जी से यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक है जी, फंक्शन भी हो सकता है जो कि मैंने आपको बात ऑलरेडी बता दी, स्क्वायर रूट है, टेंजेंट है, साइन है। अच्छा, थ्री एड्रेस कोड को समझने के लिए ये रूल समझना बहुत ज़रूरी है, बोडमास रूल। बोडमास रूल बड़ा सिंपल सा है। बोडमास रूल कहता है कि सबसे पहले ब्रैकेट्स ओपन होती हैं, फिर ऑर्डर होता है। ऑर्डर का मतलब है कि टू की पावर टू पहले होगा या टू की पावर थ्री पहले होगा, ठीक है। फिर उसके बाद डिवीजन होती है, फिर मल्टीप्लिकेशन होती है, फिर एडिशन होती है और फिर हमारे पास सब्ट्रैक्शन होती है। ओके, अब आपको एक एग्जांपल, ये थ्री एड्रेस कोड की एग्जांपल है। सपोज करें कि आप एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे काम कर रहे थे और आपने उस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के ऊपर एक स्टेटमेंट लिखी A is equal to B plus C multiply by, क्योंकि मल्टीप्लाई को स्टैरिक से ही शो करवाया जाता है, डी। अच्छा, ये आपने लिखा अपने सोर्स कोड में। अब हम इसका INTERMEDIATE CODE बनाएंगे या INTERMEDIATE CODE जनरेट करेंगे, जो कि मैं पीछे आपको बता के आया हूँ, ये जो हमने पढ़ा है मैं इसकी इंप्लीमेंटेशन आपको बता रहा हूँ। अच्छा, अब, अब आपको समझ आएगा कि INTERMEDIATE CODE जनरेशन होती क्या है और इसके लिए जो हम मेथड याद रखें, INTERMEDIATE CODE जनरेशन क्या है कि कोड को कन्वर्ट किया जाता है ऐसी फॉर्म में ताकि कोड मशीन इंडिपेंडेंट हो जाए, ताकि कोड किसी भी मशीन पर चल सके, नंबर वन। और INTERMEDIATE CODE जनरेशन का एक मेथड का नाम क्या है, थ्री एड्रेस कोड। और भी मेथड्स होते हैं, मैं सिर्फ थ्री एड्रेस कोड बता रहा हूँ। अब इस, इस एग्जाम्पल को आपने बहुत ध्यान से समझना है। शर्त यह है नंबर वन, एक तो आपने बोडमास रूल फॉलो करना है। अच्छा, बोडमास रूल के अकॉर्डिंग मुझे आप बताएं कि पहले एडिशन होगी या मल्टीप्लिकेशन होगी। तो बोडमास रूल के अकॉर्डिंग पहले मल्टीप्लिकेशन होगी फिर एडिशन होगी। अब ज़रा आप इस बात को समझिएगा कि मैं सॉल्व कैसे कर रहा हूँ।
पहले स्टेप में मैंने लिखा, अच्छा टी व टी आर जेड वो आपकी मर्जी कि आपने कौन से वेरिएबल लेना है। मैं सपोज करें मैं यहाँ पर ले लूँ क्योंकि मैंने स्लाइड्स में आर लिखा हुआ है। R one is equal to, पहले मैं सिर्फ इनको ले रहा हूँ, सी मल्टीप्लाई बाय डी। अब मैं कर क्या रहा हूँ, मैं इस पूरे एक्सप्रेशन का थ्री एड्रेस कोड बनाना चाहता हूँ ताकि मैं इसको INTERMEDIATE रिप्रेजेंटेशन फॉर्म या इसका INTERMEDIATE कोड जनरेट कर सकूँ। अब ये मैंने ऐसे ही क्यों लिखा, क्योंकि थ्री एड्रेस कोड के अकॉर्डिंग ये लिखा ही ऐसे जाएगा, ठीक है। और मैंने सिर्फ सी मल्टीप्लाई बाई डी पहले क्यों लिया, क्योंकि बोडमास रूल के अकॉर्डिंग पहले मल्टीप्लिकेशन होगी फिर एडिशन होगी। अब यहाँ पे थ्री एड्रेस कोड कैसे वैलिड है ज़रा देखें। लेफ्ट हैंड साइड पे कौन सा वेरिएबल है, सिर्फ एक वेरिएबल है, पहली चीज़। राइट हैंड साइड पे क्या है, एक वेरिएबल सी है और एक वेरिएबल डी है, तो थ्री एंटिटीज पूरी हो गई, पहली शर्त पूरी हो गई थ्री एड्रेस कोड की। और एक शर्त यह है कि एक ऑपरेटर होना चाहिए जो कि सिर्फ एक ही है, मल्टीप्लाई। इसका मतलब है कि जो मैंने R one is equal to C multiply by D लिखा है, ये थ्री एड्रेस कोड के हिसाब से ठीक है। R one is equal to C multiply by D three address code के हिसाब से ठीक है। शायद आपको ये बात अभी समझ नहीं आ रही कि ये हम कर क्या रहे हैं। अब मैं स्टेप टू पे आऊँगा तो मेरी बात आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। इतना तो हमने कर लिया, पीछे क्या रह गया, बी और साथ ये प्लस। अच्छा, अब जरा इस चीज़ को गौर से समझिएगा। मैं लिख रहा हूँ R two is equal to B plus R one. ज़रा इस वीडियो को पॉज करके सोचें कि मैंने क्या किया है। अगर आपने इसको समझा तो ज़रा ये देखें, मुझे आप बता सकते हैं कि बी प्लस आर वन की वैल्यू क्या है या आर वन क्या है। R one is equal to C multiply by D. तो मैंने किया कुछ भी नहीं है, मैंने लिखा असल में यही है, लेकिन सिर्फ मैंने यहाँ पर यह किया है कि मैंने वेरिएबल जो था, जो मैंने सी मल्टीप्लाई बाय डी के जगह यहाँ क्या लिख दिया, सी मल्टीप्लाई बाय डी की जगह मैंने लिख दिया आर वन, क्योंकि ये क्या है, B plus C multiply by D, और सी मल्टीप्लाई बाय डी को हम ऑलरेडी आर वन की इक्वल रख चुके हैं। अब ये मैंने किया क्यों है, ये मैंने किया है थ्री एड्रेस कोड की शर्त को पूरा करने के लिए। I am sorry, that is R one. Three address code की शर्त कैसे पूरी हो रही है ज़रा देखें। एक वेरिएबल हो गया are to, एक वेरिएबल हो गया बी, तीसरा वेरिएबल हो गया आर वन। इसका मतलब है थ्री एड्रेस कोड का की जो पहली रिक्वायरमेंट है वो कंप्लीट है, और एक सिर्फ ऑपरेटर है वो है प्लस। तो अब हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि मैंने जो ये ऊपर एक्सप्रेशन लिखा हुआ है ना, C, A A is equal to B plus C multiply by D, मैं असल में इसको सब एक्सप्रेशंस में तोड़ रहा हूँ। मैं इस कंप्लीट एक्सप्रेशन को डिवाइड कर रहा हूँ सब एक्सप्रेशन में, पहला एक्सप्रेशन दूसरा एक्सप्रेशन। इससे फ़ायदा ये होगा कि जो ये स्टेटमेंट लिखी हुई है ये इतनी ज़्यादा सिंप्लीफाई हो जाएगी कि कोई भी मशीन इसको आसानी से समझ लेगी। इसलिए हम कहते हैं कि कोड मशीन इंडिपेंडेंट हो जाता है। हम कोड को इतना ज़्यादा डिवाइड करके, इतना ज़्यादा तोड़ के, इतना ज़्यादा सिंप्लीफाई कर देते हैं कि किसी भी मशीन के लिए उसको समझना आसान हो जाता है। होपफुली आपको मेरी बात समझ आ गई होगी।
और लास्ट में अब हम क्या लिखेंगे, थ्री में हम लिखेंगे <clears throat> बल्कि इनफैक्ट क्योंकि मेरे पास एग्जांपल पूरी हो रही है, हम लिखेंगे A is equal to R two. ज़रा इस बात को समझिएगा कि पहले मैंने क्या लिखा, R one is equal to, ये याद रखिएगा ये सेमी कॉलन मैंने यहाँ डाले हुए, सेमी कॉलन्स डालना ज़रूरी नहीं होते, इसके बगैर भी काम हो सकता है। तो पहली स्टेप क्या था, R one is equal to C multiply by D, तो इस पूरे एक्सप्रेशन का पहले मैंने इतना हिस्सा लिया, फिर मैंने लिखा R two is equal to B plus R one, क्योंकि आर वन असल में सी, असल में मैं यहाँ क्या लिख रहा हूँ, मैं लिख रहा हूँ B plus C multiply by D, क्योंकि आर वन की value C multiply by D है। तो मैंने इस एक्सप्रेशन को दोबारा से ब्रेक किया दूसरी लाइन के अंदर, और क्योंकि अब ये सारा जो है बी प्लस आर वन, या अगर मैं इसको लिखूं कि B plus C multiply by D, ये सारा किसके इक्वल है, ये सारा कुछ इक्वल है ए के, और ये सारा किसके इक्वल हो चुका है, ये सारा इक्वल हो चुका है are to के, तो मैंने लिख दिया A is equal to R two. अगर आप इसको रिवर्स में लेके जाएं तो ये ऐसे हो रहा है, are to किसके इक्वल है, बी प्लस आर वन, और आर वन किसके इक्वल है, B plus C multiply by D. तो ये मैंने इसको रिवर्स करके लिखा है। तो असल में मैंने इस एक्सप्रेशन को सब एक्सप्रेशंस में डिवाइड कर दिया है। इसी को असल में हम लोग INTERMEDIATE CODE GENERATION कहते हैं कि आप एक बड़े एक्सप्रेशन को तोड़ दें छोटे एक्सप्रेशन में। फ़ायदा कि इस एक्सप्रेशन को, इस एक्सप्रेशन जो जो कि एक बड़ा एक्सप्रेशन था, मैंने उसको इतना ज़्यादा डिवाइड कर दिया कि इसको अब किसी भी मशीन के लिए समझना बहुत ज़्यादा आसान है। आप एक कंपाइलर में उसको लिखें तो अब आसानी दूसरा कंपाइलर उसको कैसे समझ लेगा, क्योंकि कोड इतना ज़्यादा आसान फॉर्म में लिखा हुआ है कि उसको, उसके लिए वो इतना ज़्यादा ब्रेक हो चुका है कि वो उसको line by line easily reconstruct कर सकता है। ठीक है जी। और भी एग्जाम्पल्स हैं, for example z is equal to c divided by a plus b minus c, z is equal to 3 plus। तो मैं चाहूँगा कि आप इन एग्जाम्पल्स को सॉल्व करें। आ, मैं आपके लिए एक एग्जाम्पल यहाँ पे जो सॉल्व करूँगा, आ, बल्कि इनफैक्ट मैंने तो शायद यहाँ पे दूसरी एग्जाम्पल भी सॉल्व की हुई है। मैं अभी आपके लिए ये वाली एग्जाम्पल सॉल्व कर देता हूँ, बाकी आप खुद करेंगे। और आप प्लीज़ don't worry, ये एग्जाम्पल्स वैसे तो स्लाइड्स में हैं, ये वाली स्लाइड में है, ये वाली नहीं है, ये आप खुद सॉल्व करेंगे, don't worry. मैं आपको इसका थोड़ा सा सोल्यूशन भी बताऊंगा और मैं नेक्स्ट लेक्चर में इसको डिस्कस भी करूंगा, तो आप परेशान ना हुआ करें। सबसे पहले तो हम इसको सॉल्व करते हैं। अ, याद रखिएगा कि z is equal to c divided by a plus b minus c, और हमने करना क्या है, हमने इसका INTERMEDIATE CODE बनाना है यूजिंग थ्री एड्रेस कोड। सबसे पहले याद रखिएगा बोडमास रूल अब आपने नहीं भूलना। बोडमास रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले क्या ओपन होता है, सबसे पहले ब्रैकेट। इसका मतलब है कि हमने सबसे पहले तो इसको ओपन करना है। अच्छा, अब इसके अंदर दो ऑपरेटर हैं, प्लस भी और माइनस भी है, तो पहले प्लस होगा या माइनस होगा, तो पहले एडिशन होती है फिर सब्ट्रैक्शन होती है, मतलब पहले ए प्लस बी वाला हिस्सा सॉल्व होगा, फिर उसके बाद ये माइनस वाला सॉल्व होगा। ठीक है, तो मैं आपके लिए सॉल्व करता हूँ। मैं लिख रहा हूँ टी वन लिखें, आर वन लिखें, जेड वन लिखें, आपकी मर्जी। मैं लिख रहा हूँ T one is equal to, सबसे पहले मैं ए प्लस बी को लिख रहा हूँ, is equal to A plus B. Three S address code के अकॉर्डिंग ये बिल्कुल ठीक है, क्योंकि पहला वेरिएबल टी वन, दूसरा वेरिएबल ए और तीसरा वेरिएबल बी और ऑपरेटर भी एक, इसी को थ्री एड्रेस कोड बोलते हैं। ठीक है जी। अब हम लोग आते हैं जी नेक्स्ट लाइन के अंदर। अब बारी आ गई माइनस सी की। अच्छा, ये ज़रा आप सोच के बताएं कैसे लिखेंगे। T two is equal to T one minus C. क्यों? क्योंकि अगर मैं टी वन की वैल्यू दोबारा लिखूं तो वह क्या है, A plus B minus C, तो ये चीज़ वापस आ जाती है। ठीक है, तो अब आप देख रहे हैं कि मैं अपने एक्सप्रेशन को ब्रेक करता जा रहा हूँ। उसके बाद अब मैं लिखूंगा T three is equal to C divided by T two. Again ऐसा क्यों है, आप इसको ज़रा रिवर्स इंजीनियरिंग करके देख लें। C divided by T two की जगह क्या आएगा, टी वन माइनस सी, और फिर टी वन की जगह क्या आएगा, टी वन की जगह आएगा A plus B minus C. ठीक है जी, होपफुली आपको मेरी बात समझ आ रही होगी। और फाइनली फिर मैं क्या लिखूंगा, फाइनली मैं यहाँ पे लिखूंगा, फाइनली मैं यहाँ पे लिखूंगा z is equal to T three, क्योंकि अगर आप इसको रिवर्स लेके जाएं तो ये हमारे पास z इसी के बराबर आ जाएगा। ठीक है जी, यहाँ पे मैं इसको एंड करता हूँ। ये वाला एग्जाम्पल आप खुद करेंगे, मैं इसमें आपको हिंट दे देता हूँ। आपने इसको यहाँ से स्टार्ट करना है फोर प्लस फाइव से, क्योंकि सबसे पहले ये सॉल्व होगा, फिर उसके बाद ये सॉल्व होगा, फिर उसके बाद ये सॉल्व होगा। ठीक है, तो पहले आप फोर प्लस फाइव करेंगे और उसके बाद आप बाकी सॉल्व करेंगे। सिमिलरली इसका सोल्यूशन तो मैंने स्लाइड्स में दिया हुआ है, आप ज़रूर इसका एक दफ़ा इसको पढ़ें ताकि आपको मेरी बात समझ आए। आप देख रहे हैं सबसे पहले मैंने बी स्क्वायर को सॉल्व किया है सबसे पहले। उसकी रीज़न सबसे पहले तो बात ये देखें कि मेरे पास ब्रैकेट्स भी दो हैं, मैं ये बात क्लियर करता हूँ। एक ब्रैकेट मेरे पास टू माइनस बी है, एक ब्रैकेट मेरे पास ये वाला है। तो जो है मैंने ये वाला क्यों सॉल्व किया है, क्योंकि बोडमास रूल के अकॉर्डिंग जब आप ब्रैकेट खोलते हैं, देखें ब्रैकेट्स दो हैं, ये भी है और फिर ये भी है, तो पहले ये क्यों सॉल्व हुआ है, क्योंकि ब्रैकेट के फ़ौरन बाद क्या चीज़ सॉल्व होती है, ऑर्डर। तो ऑर्डर क्या है, बी स्क्वायर, इसलिए पहले मैंने बी स्क्वायर को सॉल्व किया। ठीक है जी, तो आप प्लीज़ अच्छा याद रखिए कि समटाइम्स हमारे पास दो किस्म की भी थ्री एड्रेस कोड बन रहे होते हैं, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें आपने परेशान नहीं होना। ठीक है जी, अब वैसे अगर देखा जाए तो अगर यहाँ पे भी बी स्क्वायर होता तो हम पहले ये भी सॉल्व कर सकते थे। ठीक है जी, and that's it, that was all about this lecture. मेरे पास ये जो डायग्राम है ये तो मैंने वैसे आपको बता दी कि uh, सबसे पहले आपके पास ये डायग्राम हमारे पास शुरू में भी आई थी कि आपने टोकन्स बनाए, फिर आपने ट्री बनाया, सिमेंटिक एनालिसिस में आपने जो है डेटा टाइप्स वगैरह को चेक किया, ये जो डायग्राम आपको शुरू से नज़र आ रही थी, जो कि मैं पहले डिस्कस नहीं कर रहा था, ये वो थ्री एड्रेस कोड था जो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। अब हमारे पास अब ये समझे कि इस कोर्स का सिर्फ आखिरी पार्ट रहेगा जो कि है कोड ऑप्टिमाइजेशन, जो कि इंशाल्लाह हम लोग एक आधे लेक्चर में इंशाल्लाह कवर कर लेंगे। एंड that was it. अब हम लोग फ्रंट एंड को तकरीबन हमारा जो टू पास कंपाइलर था वो हमने कंप्लीट कर लिया है। टू पास कंपाइलर सिर्फ फ्रंट एंड और बैक एंड, मिडल एंड।